तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं चार डिफरेंट फोन्स के बारे में और यहाँ पर जो रेंज होने वाली है इनके 40 से लेकर साठ हज़ार के बीच में और यहाँ पर मिड रेंज से हम चलेंगे फ्लैगशिप की तरफ, क्योंकि यहाँ पर आजकल हमने देखा है बहुत सारे ब्रांड्स एक से एक प्राइस पॉइंट पर यहाँ पर फोन लाते हैं। तो हमने यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट प्राइस पॉइंट पर सारे फोन को पिक किया है। एक तरफ सबसे पहले जो फोन देखेगा आपको एक्स सीरीज का फोन है, x100, जो कि फ्लैगशिप सीरीज में आता है, जो कि यहाँ पर आपको मिल जाता है साठ से पचास हज़ार के रेंज में। उसके बाद मिल जाएगा one plus twelve R, third position पर रखा है v30 pro, fourth पे आपको देखने जाएगा ओप्पो का reno 11 pro. तो हमने सबके टॉप मॉडल यहाँ पर सिलेक्ट करें, देखते हैं क्या क्या डिफरेंस क्रिएट कर रहे हैं एक दूसरे के सामने और ऑब्वियसली प्राइस के हिसाब से क्या क्या चेंजेस आपको मिलने वाले हैं। तो बिल्कुल वीडियो को लास्ट तक बने रहेगा, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाए Tech House की फैमिली के साथ। तो सबसे पहले अगर डिजाइन पॉइंट की अगर बात की जाए तो आप यहाँ पर देखेंगे सारे फोन अलग अलग लुक्स और डिजाइन के साथ आते हैं। कहीं पे फोन बहुत ज़्यादा लाइट वेट है, कहीं पर आपको थोड़ी सी विड्थ या ग्रिप वगैरह में थोड़ा डिफरेंस क्रिएट हो जाएगा। लेकिन अगर बात करें x100 तो प्रीमियम सेगमेंट का ये फोन निकल कर आता है। अगर खास इसका हाईलाइट पॉइंट की बात करें, जाइस टेक्नोलॉजी के साथ कैमरा फीचर आपको मिल जाएगा, टी स्टार की कोटिंग है, फ्लैगशिप रेंज का फोन है, ऊपर साथ साथ में इसका सुपर मून का सपोर्ट मिलता है जो कि हंड्रेड एक्स तक जूम करेगा। उसके साथ साथ फोन का वेट यहाँ पर होने वाला है टू हंड्रेड ग्राम का और साथ साथ में eight point four nine mm की थिकनेस है, ग्लास का बैक आपको मिल जाएगा, मेटल की फ्रेम मिल जाती है। तो और no, no doubt flagship range के हिसाब से फोन की डिजाइन तो ऑब्वियसली काफी प्रीमियम सी है। दूसरे नंबर पर अगर देखा जाए तो 12R आता है हमारा वन प्लस का। 12 को यहाँ पर सिलेक्ट नहीं किया हमने, 12R को रखा है यहाँ पे। ये फोन आता है अराउंड चालीस हज़ार की कीमत के साथ साथ। इस फोन में आपको मिल जाएगा ग्लास का बैक, एक यहाँ पर सर्कुलर शेप में यहाँ भी कैमरा पैटर्न आपको देखने को मिल जाता है। फोन का वेट थोड़ा सा ज़्यादा है, यहाँ पर भी ये फोन अराउंड 200 ग्राम के समथिंग आता है। 7.53 एम की थिकनेस से ग्लास है। उसके साथ साथ यहाँ पर एक मैट फिनिश के साथ ब्लैक कलर आता है, एक ब्लू कलर भी आता है जो ग्लॉसी फिनिश के साथ आपको देखने को मिल जाता है। थर्ड नंबर बात करें तो वीवो वी सीरीज आती है अपने फोन के लाइट वेट के हिसाब से फोन बनाए जाते हैं। तो अब देखें काफ़ी स्लिम और स्लिक फोन यहाँ पर बनाए गए हैं। अगर देखें आप तो यहाँ पर आपको मिल जाते हैं कैमरा पैटर्न बिल्कुल नया लेटेस्ट, इसमें भी जाइस की टेक्नोलॉजी डालकर दे दी है जो कि एक्स सीरीज की फ्लैगशिप रेंज में मिलती है तो आपको वी सीरीज में मिल जाएगा। और स्मार्ट और लाइट आपको देखने को मिल जाती है यहाँ पर। इस, इसके साथ साथ एलईडी फ्लैश का सपोर्ट मिल जाता है, ग्लास का बैक दिया है, कलर ऑब्वियसली दो मिल जाएंगे इस फोन के अंदर। बाकी अराउंड फोन का वेट यहाँ पर अगर देखें तो इस फोन का वेट आपको मिलता है वन एटी ग्राम का और seven point five one M M की थिकनेस भी आपको देखने को मिल जाएगी। लास्ट फोन अगर ओप्पो के फोन की बात करें reno 11, ये भी एक नई डिजाइन के साथ निकल कर आता है। 12 ऑब्वियसली इंडिया में लॉन्च हो चुका है, हम उसके बाद बाद में करेंगे, लेकिन 11 pro ये प्राइस ड्रॉप इस पर हो चुका है, इसलिए हमने इसको कवर अप करा है। यहाँ पर तीन कैमरा लेंसेज आते हैं, कैमरा मॉड्यूल देखें इलिप्स शेप में देखने को मिल जाएगा। ग्रिप काफी शानदार है, लाइट वेट सबसे ज्यादा यही आपको मिलेगा। इस फोन का वेट होने वाला 180 ग्राम के साथ 7.6 एम एम की थिकनेस आपको देखने को मिल जाती है। अंदर की चीजों की बात करें तो डिस्प्ले ओवरऑल यहाँ पर सभी फोन के अंदर थ्री डी करो डिस्प्ले देखने को मिल जाते हैं। ये सभी चीज के अंदर कॉमन है। वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट आपको सभी फोन में देखने को मिल जाएगा, जो काफी ज्यादा स्मूथ वर्क करता है। उसी के साथ साथ अगर आप देखें तो full H D plus AMOLED panel मिल जाता है। Three D curve display obviously आजकल सभी फोन्स के अंदर यहाँ पर दिया जा रहा है। थोड़े से अगर देखें तो स्क्रीन टू बॉडी रेशियो की बात करें, सभी फोन के अंदर 93% के ऊपर ही आपको स्क्रीन टू बॉडी रेशियो मिलता है, क्योंकि ये कर्व डिस्प्ले के अंदर ऑब्वियसली बेजल और चेन की साइज काफी कम आपको नजर आने वाली है। पिक ब्राइटनेस अगर पॉइंट देखें आप तो थर्टीन हंड्रेड निट्स का पिक ब्राइटनेस ऑब्वियसली काफी ज्यादा ब्राइट कंडीशन क्रिएट करता है आपके x100 के अंदर। 12R यहाँ पर ये फोन भी काफी लाइट क्रिएट करता है, क्योंकि फोर्टी फाइव हंड्रेड निट्स का पिक ब्राइटनेस मिलता है आउटडोर के लिए, जो काफी सफिशियंट है, किसी भी कंडीशन में आप फोन को यूज कर सकते हैं आउटडोर में। साथ साथ अगर v30 pro इस इस फोन के अंदर भी आपको ट्वेंटी एट हंड्रेड निट्स का पिक ब्राइटनेस मिल जाता है, जो कि ऑब्वियसली काफ़ी अच्छा बेटर वर्क करेगा। लास्ट अगर 11 प्रो की बात करें तो यहाँ पर nine hundred nine hundred fifty nits का पिक ब्राइटनेस मिलता है, तो ये थोड़ा सा कम है। बाकी सभी फोन के अंदर अराउंड आपको काफ़ी बेटर लाइट कंडीशन आउटडोर के लिए यहाँ पर देखने को मिल जाती है। सभी फोन के पिक्सल डेंसिटी की अगर मैं बात करूँ, सबसे ज़्यादा बेटर आपको पिक्सल डेंसिटी ऑब्वियसली x100 मिलती है, फोर हंड्रेड फिफ्टी थ्री का पीपीआई मिल जाएगा। बाकी सभी फोन के अंदर अराउंड थ्री नाइन्टी या फिर फोर फिफ्टी तक का निट्स पीपीआई मिलता है, लेकिन सबसे बेस्ट आपको x100 में ये चीज़ देखने को मिल रही है। उसी के साथ प्रोटेक्शन टाइप अगर बात करें फ्रंट डिस्प्ले को लेकर, तो यहाँ पर स्कॉट एक्सटेंशन आपका सपोर्ट आपको वीवो के फोन पर मिलता है। ट्वेल्व आर में कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास का सपोर्ट है। reno 11 pro की बात की जाए तो इस फोन के अंदर यहाँ पर इसके अंदर भी अगर देखें तो आपको यहाँ पर A G C dragon trail two का सपोर्ट मिल जाएगा। लेटेस्ट ग्लास प्रोटेक्शन यहाँ पर डिस्प्ले के लिए कंपनी ने डालकर दिया था। आईपी रेटिंग्स के मामले में आईपी रेटिंग्स ऑब्वियसली सभी फोन की वाटर स्प्लैश डस्ट रेजिस्टेंट है। x100 के अंदर I P sixty eight का सपोर्ट मिल जाएगा, तो वाटर ड्रॉप अगर हो जाता है हल्का फुल्का तो भी किसी तरह की प्रॉब्लम आपको फेस इस फोन में नहीं करना पड़ेगी। कैमरा पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो आजकल सभी फोन्स के अंदर सबसे ज़्यादा जिस चीज़ को हाईलाइट किया जाता है वो कैमरा क्वालिटी है, और वीवो इस पर सबसे ज़्यादा खास तवज्जो देता है। x100 के अंदर आपको तीन सेंसर मिलते हैं, जिसके अंदर आपको यहाँ पर प्राइमरी सेंसर अगर देखा जाए तो इसके अंदर आपको मिल जाएगा यहाँ पर एक पचास मेगापिक्सल का Sony I M X nine hundred twenty के साथ सेंसर आता है, जो कि obviously O I S E I S के सपोर्ट के साथ आपको देखने को मिल जाएगा। अल्ट्रा वाइड लेंस भी यहाँ पर डालकर दिया पचास मेगापिक्सल का। एक पोर्ट्रेट को स्पेशल बनाता है ये लेंस, क्योंकि हाईलाइट फोटोग्राफी ऑब्वियसली इसके अंदर है। 64 मेगापिक्सल का एक थ्री एक्स पोर्ट्रेट लेंस मिल जाएगा जो पेरिस्कोप लेंस के साथ आता है। हंड्रेड एक्स जूम का सपोर्ट इसमें मिलता है आपको, और साथ साथ काफी बेटर फोटोग्राफी इस फोन में आप कर सकते हैं। आगे अंदर भी इसके फीचर्स के बारे में बात करेंगे। ट्वेल्व आर की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर भी तीन लेंस का सपोर्ट आता है आपको। Sony I M X eight hundred ninety का सपोर्ट है, आठ मेगापिक्सल का ultra wide one one two degree तक आता है, और दो मेगापिक्सल का एक यहाँ पर इसके अंदर माइक्रो लेंस भी डालकर दिया। इतना यूजफुल में नहीं है, बट आपका काम नॉर्मल निकाल देगा। उसी के साथ v30 pro, ये भी यहाँ पर एक बड़े प्रीमियम लेंस के साथ फ़ोन निकल कर आता है। तीन जो लेंस आपको सारे ही पचास मेगापिक्सल का डालकर दे दिए कंपनी ने। प्राइमरी लेंस मिलता है Sony I M X nine hundred twenty के सपोर्ट के साथ। सेकंड आपको अल्ट्रा वाइड लेंस मिल जाएगा पचास मेगापिक्सल का, वो भी वन वन एट डिग्री तक फील्ड ऑफ व्यू कवर करता है। उसी के साथ साथ उसी के अगर पचास मेगापिक्सल का पोर्ट्रेट लेंस भी डालकर दिया है और जायस स्टार की टेक्नोलॉजी भी साथ में डालकर दे दी है, तो combo pack obviously camera features इस प्राइस पॉइंट पर हमें इस फोन में मिल रहे हैं। 11 प्रो यहाँ पर ये फोन भी ऑब्वियसली काफ़ी बेटर वर्क करा था कंपनी ने। तीन सेंसर आपको डालकर देखे, देखने को मिल जाते हैं। पचास मेगापिक्सल का मेन कैमरा आता है, आठ मेगापिक्सल आता है अल्ट्रा वाइड लेंस। जो प्राइमरी लेंस इसका है वो 50 मेगापिक्सल का Sony I M X eight hundred ninety पर बेस्ड आता है। थर्टी टू मेगापिक्सल का एक पोर्ट्रेट टेलीफोटो लेंस स्पेशल डालकर दिया है, वो भी सोनी का सेंसर इसके अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। तो चलिए अगर अंदर सेटिंग्स की बात करें कैमरा फीचर्स में, तो इंटरफेस ऑब्वियसली वीवो का तो सिमिलर सा आता है, और ओप्पो और आप वन प्लस का देखें तो ये भी लगभग सिमिलर सा इंटरफेस मिलता है आपको। वीडियो रिकॉर्डिंग हाई रेजोल्यूशन आप एक हंड्रेड में क्लिक कर सकते हैं, फोर के सिक्सटी एफ पी एस तक जा सकते हैं। फोर के थर्टी एफ पी एस का सपोर्ट ऑब्वियसली आपको मिल जाएगा यहाँ पर इस फोन के। ट्वेल्व आर के अंदर आपको सिक्सटी एफ पी एस तक भी चले जाएंगे आप। बाकी अगर प्रो की मैं बात करूँ तो इसके अंदर भी सिक्सटी एफ पी एस का सपोर्ट मिल जाएगा। इलेवन प्रो की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको फोर के थर्टी एफ पी एस से काम चलाना पड़ेगा। सभी फोन देखें तो सिक्सटी एफ पी एस तक यहाँ पर जा सकते हैं ओप्पो के फ़ोन के अलावा। बाकी अगर यहाँ पर जो स्पेशल चीज़ें हैं जो डालकर दी गई है वो सबसे ज़्यादा बेटर तो हम x100 को कवर अप किया। अगर इनके अगर पोर्ट्रेट लेंस की मैं बात करूँ तो यहाँ पर आप देखते हैं अलग अलग एम एम के सीरीज आपको देखने को मिल जाती है कैमरास की, तो ऑब्वियसली ये अलग अलग कंडीशन के हिसाब से आप फोटोज़ क्लिक कर सकते हैं पोर्ट्रेट कंडीशन में। इसी के साथ साथ इसके अंदर आपको जो जाइस के पोर्ट्रेट्स ऑब्वियसली आपको फिल्टर्स देखने को मिल जाएंगे, प्लस जो स्पेशल फिल्टर वीवो की तरफ से आते हैं वो आपको अलग अलग कंडीशन के हिसाब से यहाँ पर मिल जाते हैं। साथ में अगर आप उसी के साथ अगर मोर वाले ऑप्शन में जाकर देखेंगे तो आपको सुपर मून का सपोर्ट मिल जाएगा, ड्यूअल वीडियो मोड का सपोर्ट है। साथ साथ में इसका जो जूम के सपोर्ट की क्वालिटी इस बार जो दी गई है वो आपको हंड्रेड एक्स जूम यहाँ पर सपोर्ट मिल जाएगा। तो चांद के काफ़ी करीब जाकर आप फोटो क्लिक कर सकते हैं। नाइट को स्पेशल बनाने के लिए यहाँ पर अलग अलग मोड्स ऑब्वियसली डालकर दिए, पेनोरमा नाइट के अंदर आप क्लिक कर सकते हैं। साथ साथ में और भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप के फिल्टर्स और डिफरेंट टाइप की सेटिंग्स आप ऑब्वियसली यहाँ पर नाइट में भी कर सकते हैं। तो नाइट फोटोग्राफी, वीडियोग्राफी काफ़ी प्रीमियम इस फोन से यहाँ पर हो जाती है। उसी के बाद अगर मैं बात करूँ यहाँ पर ट्वेल्व आर के, तो एज अ नॉर्मल फोटोग्राफी वगैरह आप इसमें कर सकते हैं। पोर्ट्रेट के लिए कोई स्पेशल फिल्टर वगैरह नहीं है। बाकी as a normal photography videography आप इस फोन से यहाँ पर कर सकते हैं। और उसी के साथ v30 pro यहाँ पर ये टक्कर देता है x100 के फ़ोन को, because dice की टेक्नोलॉजी डालकर दे दी है। माइक्रो मूवी के नाम से एक मिनी व्लॉग क्रिएट करने के लिए डायरेक्ट फीचर आपको मिल जाएगा। साथ साथ में पोर्ट्रेट्स को स्पेशल बनाने के लिए two X optical zoom support मिलता है। जाइस के कुछ फिल्टर आपको मिल जाते हैं। उसी के साथ साथ नॉर्मल फिल्टर वीवो के अलग अलग लाइटिंग कंडीशन के हिसाब से प्लस अलग अलग ओकेशन के हिसाब से चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। उसी के साथ अगर मोर वाले ऑप्शन में अगर आप जाकर देखेंगे तो इसके अंदर कुछ फीचर्स हैं, लाइक आप चांद की फोटो करीब से इसमें भी जा सकते हैं। हाई रेजोल्यूशन सेटिंग है, स्लो मोशन वगैरह आपको मिल जाएगा, प्लस डुअल वीडियो मोड भी यहाँ पर दिया है। और 11 प्रो की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर भी पोर्ट्रेट को स्पेशल बनाने के लिए थ्री एक्स ऑप्टिकल जूम का सपोर्ट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। टू एक्स तो ऑब्वियसली मिलता है, बाकी कुछ फिल्टर्स अगर दिए हैं तो A I colour changing, bokeh flare light वगैरह जो कि हमें काफ़ी टाइम से मिलते आ रहे हैं वो आपको ओप्पो के फोन में यहाँ पर दिए गए हैं। फ्रंट सेल्फी सेंसर अगर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा बेस्ट अगर यहाँ पर देखा जाए तो आपको vivo v30 pro में पचास मेगापिक्सल का फ्रंट में सेल्फी सेंसर डालकर दिया है, जो कि फ्रंट में अगर रेजोल्यूशन सेटिंग अगर देखें आप तो वीडियो यहाँ पर फोर के से तो आप फ्रंट में यहाँ पर शूट कर सकते हैं और जितने भी मोड्स आप रियर साइड पे जो देखे थे आपने वो आप फ्रंट साइड से उनका यहाँ पर लुत्फ उठा सकते हैं। मतलब फोर के सिक्सटी एफ पी एस इस फोन के अंदर ही आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलता है, व्लॉग वगैरह कर सकते हैं आप डायरेक्टली क्रिएट। उसी के साथ साथ यहाँ पर वाइड कैमरा का सपोर्ट इसमें मिल जाएगा, ये आप देख सकते हैं। इसके अंदर सेटिंग आप चेंज कर सकते हैं अपने हिसाब से। ये काफ़ी बेस्ट चीज़ है जो कि हमें v30 pro में ही नजर आ रही है। बाकी किसी भी सेंसर में आपको जो है फोर के सिक्सटी एफ का सपोर्ट इन तीनों फोन में फ्रंट साइड पे देखने को नहीं मिलता है। साउंड टेक्नोलॉजी की अगर बात में यहाँ पर की जाए तो ऑब्वियसली मिड रेंज सेगमेंट के फोन भी हो चाहे फ्लैगशिप फोन आप चाहते हैं डुअल स्पीकर का सपोर्ट मिल जाए, और अगर थ्री डी को डिस्प्ले मिल रहा है, H D R ten plus certification आपको ऑब्वियसली डिस्प्ले मिलता है। कलर्स तो वीडियो के अंदर काफ़ी अच्छे आ रहे हैं, आप चाहते हैं सराउंडिंग साउंड क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी बनी रहे, उसके लिए आपको x100 के अंदर डुअल स्पीकर का सपोर्ट मिल जाएगा। 12R के अंदर भी आपको डुअल स्पीकर सपोर्ट डॉल्बी एटम के साथ मिल जाता है। साथ साथ में v30 pro इस फोन के अंदर आपको यहाँ पर जो है सिंगल स्पीकर से आपको काम चलाना पड़ेगा। ये थोड़ी सी डिसअपॉइंट करती है चीज़। लाउडनेस मिल जाती है, डेढ़ सौ परसेंट तक जाता है, लेकिन फिर भी इस फोन में इतनी प्राइस के बावजूद भी आपको सिंगल स्पीकर से काम चलाना पड़ेगा। 11 प्रो यहाँ पर ये आपको डुअल स्पीकर का सपोर्ट यहाँ पर दे देता है। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है कि we series के अंदर ये थोड़ा सा आपको निराश करता है। 11 प्रो की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर भी आपको सिंगल स्पीकर से काम चलाना पड़ेगा। मतलब यहाँ पर थोड़े से जो बड़े रेंज के फोन है लाइक वन प्लस के अंदर तो हमने देखा है कम रेंज के फोन के अंदर भी डुअल स्पीकर मिल जाता है, वही चीज़ आपको यहाँ पर इस बार x100 में मिलती है, लेकिन v30 pro और 11 प्रो में आपको सिंगल स्पीकर से काम चलाना पड़ेगा।